आज हम मौजूद हैं रॉक गार्डन में एक ऐसा रॉक गार्डन जो चूडियों से ले करके प्लास्टिक की बोतलों से ले करके संगमरमर की छोटी छोटी पत्थरों इटों से ले करके जो ऐसे फेके गए थे उन्हें नेकचंद जी ने इकठा किया और बना दिया रॉक गार्डन आज हम आपसे को आए हैं रॉक गार्डन की घूपसूरती दिखाने आपको बता दे कि इस रॉक गार्डन को आधुनिक अजूबों में से एक माना जाता है 15 दिसंबर 1924 को जन्मे नेकचंद सैनी ने इस गार्डन को बनाने के लिए काफी महनत की थी उसके बाद उन्होंने बहुत सारे काम किये काफी सडके बनाई काफी काम किया सरकार के हाँ काफी सारे काम में उन्होंने हाथ पटाया लेकिन उसके बाद उन्होंने एक रॉक गार्डन के बारे में उनका जब खया क्योंकि वो आर्किटेक्चर थे तो उन्होंने अपना काम सुरू किया और वेश्टिस से ले करके ना जाने कितने सारे माटेरियल को इकठा किया और आज लगभग 40 एकड में इस रॉक गार्डन क का निर्मार करणा आज पैती सेकड में बना ये रॉक गार्डन देखने में ये किसी धरोहर से कम नहीं लगता क्योंकि पहले के समय में जो राजा महराजा बनाया करते थे उनके पास काफी सारे कारिगर होते थे लोग होते थे काफी काम होता था लेकिन नेकचन सैनी ने ये अखेले बनाया अपने धम पर बनाया कि वेश्टिस से बनाया जो कलाकृतियों से लेकर के आकार या फिर प्लास्टिक के बोतले या चूडियों इन सब को उठा करके नेक चन सैनी 12 जून 2015 को दुनिया को अलविदा कह चुके हैं लेकिन उनकी ये धरोहर अमर है